आज फोकस में है श्रीराम फाइनेंस, जिसने अपने हाउसिंग फाइनेंस सेक्टर की सबसे बड़ी डील की है। कंपनी अपना हाउसिंग फाइनेंस कारोबार private equity firm Warburg Pincus को 4630 करोड़ रुपए में बेचेगी। अब ये डील के कॉन्टोर्स क्या हैं, शेयर होल्डर्स के लिए इसके क्या मायने हैं, ये समझना जरूरी है। तो इसी कंपनी श्रीराम फाइनेंस के executive vice chairman Umesh Revankar sir आपको आपकी स्क्रीन पे नजर आएँगे। उमेश सर, गुड आफ्टरनून। अच्छा लगा इतने दिनों बाद आपको देख के। अच्छा, प्रोड्यूसर साहब ने लिखा 4630 करोड़ रुपए की डील, लेकिन वो प्रेस रिलीज कहती है मिनिमम कंसिडरेशन होगा 3909 करोड़ रुपए का और certain additional amounts based on occurrence of events. ये हम शेयरधारक समझे क्या? आपको वारबर्ग पिंकस दरअसल पैसा कितना दे रहा है सर? उमेश सर, आप शायद म्यूट पे हो।
Good afternoon.
Hi sir.
Shriram housing finance का वैल्यूएशन 4630 है और 3908 प्रोसीडिंग श्रीराम फाइनेंस को आ रहा है, क्योंकि वहाँ पे एक दूसरा पार्टनर भी है, 14% उनका स्टेक है।
हाँ।
So that's the total deal.
असल में पार्टनर का हटा के मतलब श्रीराम हाउसिंग फाइनेंस की वैल्यूएशन उतनी आकी गई थी कुल मिलाकर, उसमें से आपको जो आएगा प्रोसीड वो इतने होंगे।
या
क्या कोई रेगुलेटरी अप्रूवल्स कौन कौन से इंपॉर्टेंट लेने, कब तक ये डील कल्मिनेट होगी, पैसा कब तक आपके पास आएगा?
देखिए, ये रेगुलेटर का अप्रूवल चाहिए, उसके लिए नॉर्मली अभी एक छह महीने का एक अंदाज हम रखते हैं। तो मेरे ख्याल से ये फाइनेंशियल ईयर का अंदर वो डील कंप्लीट होना है और पैसा हमारे पास आ जाएगा।
काफी टाइम से चर्चा चल रही थी। अब एक कि आप बेचोगे बेचोगे तो बहुत सारी न्यूज रिपोर्ट्स थी। ये कंफ्यूजन हमें इस बात का है कि ये डील के वैल्यूएशंस कैसे, अच्छा है, बुरा है, इनलाइन है, अब वो भा, भापना बड़ा मुश्किल है। I am sure जो सबसे एग्रेसिव बिडर होगा उसको आप लोगों ने चुना होगा, पर रेस कितनी कीनली कंटेस्टेड थी, कितनी हॉटली कंटेस्टेड थी, और आपकी उम्मीदों पर जो आप सोच के चल रहे थे वो वैल्यूएशंस मिले या उससे बेहतर मिल गया?
डील में अलग-अलग तरीका रहता है।
हाँ।
एक, एक रहता है टोटल कैश सेल के लिए, नहीं तो शेयर स्वैपिंग भी कर सकते हैं।
और नहीं तो आ, हम एक इन्वेस्टर को भी ले सकते थे। वो अलग अलग डील होता है, अलग अलग हर डील को एक अंदा, अलग अंदाज से हम देखना चाहिए। दो डील कभी कंपेयर नहीं कर सकते हम। हम यहाँ एक एक नया प्रमोटर ढूंढ रहे थे क्योंकि ये श्रीराम हाउसिंग बिजनेस, हाउसिंग एक एक सीरियस बिजनेस है। वहाँ पे एक बहुत अच्छा लक्ष्य चाहिए, एक अच्छा प्रमोटर चाहिए और मैनेजमेंट को सपोर्ट करने वाले चाहिए। ये सब हम अंदाज लेके हमने ये डील डील किया है क्योंकि द टोटल मैनेजमेंट लीडरशिप हमने क्या बिल्डअप किया है वो कंटिन्यू करेगी वो नया इन्वेस्टर के साथ। वो भी हम देखना चाहिए कि वो कैसा फ्यूचर में ग्रोथ हो जाएगा। That's very important for us. और इस स्वैप रेशियो में एक एक बार अच्छा हमको एक वैल्यूएशन अच्छा मिल जाता है, लेकिन वो वापस हमको वो इन्वेस्टमेंट हो जाता है दूसरा कंपनी में। तो इसलिए हमने सोचा कि हम कैश डील करेंगे। कैश डील करने से एक एडवांटेज है कि हमारा C R A R capital adequacy improve हो जाएगा थोड़ा बहुत, और हमारा कंपनी के लिए, हमारा ग्रोथ के लिए थोड़ा कैपिटल मिलेगा और कैश भी मिलेगा।
तो ये पैसा जो पूरा आने वाला है आपके पास 3,900 करोड़ रुपए जो भी अमाउंट है, ये पूरा आप अपनी कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो को ऑगर करने के लिए इस्तेमाल करने वाले हो, ग्रोथ के लिए इस्तेमाल करोगे।
ये सब अंदाज करके हमने कैश डील किया।
और एक तो इसका जवाब, और दूसरा शेयर होल्डर के लिहाज से ये डील क्यों इंपॉर्टेंट क्यों करी आपने, क्या जरूरत थी?
करेक्ट।
क्योंकि अब तो एक स्टैंडअलोन एंटिटी रह जाएगी श्रीराम फाइनेंस।
शेयर होल्डर के लिए ये डील इसलिए इंपॉर्टेंट है कि हम हमारा कोर बिजनेस में ज्यादा फोकस कर रहे हैं। और तो हमारा कोर बिजनेस है लेंडिंग टू बिजनेसेस, इंडिविजुअल हो, स्मॉल एंटरप्रेन्योर हो और एसएमई हो, व्हीकल ओनर हो, हम ये लोगों को पहले से लेंडिंग करते आ रहा है। हम हमारा कोर बिजनेस में ज्यादा फोकस करेंगे और हमारा बॉटम लाइन इंप्रूवमेंट करने के लिए हम ज्यादा प्रयास करेंगे। बॉटम लाइन का मतलब digitization, process improvement and asset quality improvement, ये तीनों चीज के ऊपर हम ज्यादा फोकस करेंगे तो so that the profitability, business profitability और ज्यादा इंप्रूव हो जाए।
कोर बिजनेस पे फोकस करेंगे, बॉटम लाइन पे प्रॉफिटेबिलिटी पे फोकस करेंगे। और मैं I think आपके पिछले कुछ इंटरव्यूज सुन रहा था sir, last I think mid 23 से भी आप बहुत ज़्यादा फोकस करना चाह रहे थे to construct a strong ARC business. क्या ये उस दिशा में भी है उमेश जी?
एआरसी में हम we wanted to specialize in retail collections, वो हमारा एक अंदाज था। अभी भी हम एआरसी का बिजनेस शुरू नहीं हुआ है, वो uh, एक हमारा पूरा अप्रूवल अभी तक नहीं आया। तो हमारा फोकस ये इसमें सिर्फ रिटेल कलेक्शन के ऊपर, एक रिटेल कलेक्शन को इम्प्रूव करने का ऊपर है। तो अभी अप्रूवल तो अभी तक नहीं आया, इसलिए हम उसके ऊपर ज्यादा नहीं बात कर सकते।
आपने एआरसी के लिए अप्रॉक्सीमेटली 300 करोड़ रुपए का आवंटन किया ना उमेश जी?
हाँ, ठीक है, करेक्ट।
ओके ओके अच्छा अब अब मान के चलते हैं कि थोड़ा सा मैं जब आपके Q4 के नंबर्स को देख रहा था सर, यहाँ पे पर्सनल लोन चाहे टू व्हीलर्स जिसको आपने कोर बिजनेस माना है, lending to I mean retail, थोड़ा सा स्लो डाउन था वहाँ पे। अगले दो क्वार्टर्स के लिए आपका आउटलुक क्या है यहाँ पर? जो आपका कोर बिजनेस है उसमें कैसी ग्रोथ ग्रोथ देख रहे हैं FY 25 के शुरुआती दो क्वार्टर्स में?
Normally first half of the year is slower than second half, लेकिन ये साल में थोड़ा इलेक्शन का वजह से मुझे लगता है कि गवर्नमेंट प्रोजेक्ट्स में, इंफ्रास्ट्रक्चर में थोड़ा स्लो रहेगा, क्योंकि गवर्नमेंट मशीनरी इलेक्शन प्रोसेस में इन्वॉल्व है, इसलिए थो, थोड़ा एक स्लो पेस में जाएगा फर्स्ट दो महीना। बाद में डेफिनेटली वो पिकअप हो जाएगा सेकंड क्वार्टर में। और मानसून का एक अंदाज, एवरेज मानसून का अंदाज आईएमडी ने एक पॉजिटिव दिया है, इसका वजह से मुझे लगता है कि सेकंड क्वार्टर अच्छा रहेगा और सेकंड हाफ और अच्छा रहेगा।
क्योंकि बिजनेस की बात छेड़ दी तो अच्छा, डिसबर्समेंट्स जो Q4 के नंबर्स आए थे उमेश सर, तो उसमें क्यू ऑन क्यू डिसबर्समेंट्स धीमे पड़े, specifically two wheeler loans, construction, personal loans in pocket पे। तो कोई सोच समझा रीजन है कि आप लोग धीमे पड़ रहे हो या फिर ये एक्चुअली पॉकेट धीमी पड़ गई है, क्या चल रहा है?
नहीं नहीं, आ, हमारा एक फोकस सब में रह रहा है, लेकिन पर्सनल लोन में हमने थोड़ा ज्यादा स्क्रूटिनी और एक क्रेडिट रूल इंजन थोड़ा स्ट्रॉन्ग किया है और इसका वजह से हम पर्सनल लोन में थोड़ा स्लो गया थे Q4 में। बाकी सब सेगमेंट में हमारा फोकस जारी है।
बहुत बहुत धन्यवाद सीएनबीसी आवाज के लिए वक्त निकाल के और कंग्रेचुलेशन ये बढ़िया डील सील करने के लिए। बाजार को पसंद आ रहा है भाई, डेढ़ परसेंट मजबूती के साथ श्रीराम फाइनेंस का स्टॉक उस आउटकम पे रिएक्ट करके तेजी दिखाता हुआ। वैसे वीरू, ये स्टॉक वैसे इसलिए भी रडार पे, कल एमएससीआई अपने इंडेक्स रिव्यू अनाउंसमेंट करने जा रहा है, जिसमें शायद सबसे तगड़े इनफ्लोज कहीं आने हैं तो सुंदरम फाइनेंस में आने हैं। खैर, उस पर जब यतिन आगे जुड़ेंगे तब उस एमएससीआई इंडेक्स के रीबैलेंसिंग और अपडेट्स रिलेटेड चर्चा करेंगे। वो एक हुक के तौर पे ऐसे बहुत सारे इंटरेस्टिंग स्टॉक्स हैं जो आगे चर्चा में आएंगे।